अभी आप लोग एक केस के बारे में काफ़ी सुन रहे होंगे, उसका नाम है नेशनल हेराल्ड केस। और आपने देखा है कि ईडी के द्वारा राहुल गांधी से पूछताछ की जा रही है और इंदिरा गांधी से भी समन भेजा गया है, उन्हें भी ईडी के सामने पेश होना पड़ेगा। तो इस हेराल्ड केस के बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं कि आखिर ये केस है क्या। और इससे पहले हम लोग ईडी के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि आप लोग देख रहे होंगे आजकल ईडी भी काफ़ी चर्चा में बना हुआ है। क्या ईडी भी काफ़ी चर्चा में बना हुआ है? और ईडी के बारे में बात करें तो इसे आप लोग प्रवर्तन निदेशालय भी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रवर्तन निदेशालय भी कहते हैं। और आपको बता दूं कि 1 मई 1956 को इसकी स्थापना की गई थी। कब? 1 मई 1956 को। और इसकी शक्तियों की बात करें तो ये आप देखेंगे इसे कई तरह की शक्तियां मिली हुई हैं। विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम यह एक का, नागरिक कानून है जो निर्देशालय को अर्ध न्यायिक शक्तियां देता है और यह निदेशालय को विनिमय नियंत्रण कानून के संदिग्ध उल्लंघनों की जांच करने के साथ दोषी पर जुर्माना लगाने की भी शक्ति देता है। धन शोधन निवारण अधिनियम, और यह एक आपराधिक कानून है जो निदेशालय के अधिकारियों को अं-, अंतरिम रूप से जांच पड़ताल करने, पूछताछ करने, जुर्माना लगाने का अधिकार देता है। और ये कानून आप देखें कि अधिकारियों को काला धन के कारोबार में लिप्त व्यक्तियों को गिरफ्तार करने, मुकदमा चलाने, इसके अलावा आपराधिक कृत्यों से प्राप्त संपत्ति को जब्त करने का अधिकार भी देता है। और इसी के तहत आप देख रहे होंगे कि राहुल गांधी को और सोनिया गांधी को बुलाया गया है। और आप देख रहे हैं देश भर में विवाद बना हुआ है। बीजेपी की तरफ से आप देखेंगे सत्ता पक्ष की ओर से आरोप लग रहे हैं, फिर आप देख रहे हैं कांग्रेस भी इस पर आरोप लगा रही है कि ईडी का दुरुपयोग किया जा रहा है। तो एक बात आप लोगों के मन में भी उठता होगा, इस तरह की जो एजेंसियां हैं इनका क्या दुरुपयोग होता है? जी होता है, इसमें कोई दोहरा नहीं होनी चाहिए। और आप कांग्रेस की सरकार रही है तब भी दुरुपयोग हुआ है, लेकिन ये कह देना गलत है कि हर मामले में उसका दुरुपयोग किया जा रहा है। अंतिम में देखिए आप लोग अदालत क्या फैसला देती है वही मान्य होगा। और आरोप लगना कोई बड़ी बात नहीं होती है, आरोप सिद्ध होना एक बड़ी बात होती है, इस बात को आप सभी जानते भी होंगे। और राहुल गांधी, सोनिया गांधी दोनों कांग्रेस के लीडर हैं, आप सभी जानते हैं। तो नेशनल हेराल्ड अखबार अखबार का प्रकाशन एसोसिएट जर्नल्स लिमिटेड नामक कंपनी करती थी। यह एक अखबार था। क्या था? अखबार था, न्यूज़पेपर था और इस कंपनी को साल 1937 में ही बनाया गया था। ये देश की स्वतंत्रता से पहले का अखबार है और इसमें नेहरू के अलावा सैकड़ों स्वतंत्रता सेनानी भी शेयर होल्डर्स थे। और यानी ये कंपनी किसी एक या कोई विशेष व्यक्ति के नाम पर नहीं थी। आज़ादी के लिए आंदोलन के दौरान ये अखबार स्वतंत्रता सेनानियों की आवाज़ बनकर गया था। और आपको बता दूं कि कई लोगों ने मिलकर इस कंपनी की स्थापना की थी। क्या है नेशनल हेराल्ड? आज़ादी के लिए संघर्ष के दौरान नेशनल हेराल्ड स्वतंत्रता सेनानियों की आवाज़ बुलंद कर रहा था और नेहरू संपाद संपादकीय के जरिए ब्रिटिश सरकार की नीतियों की आलोचना करते थे। साल 1942 में अंग्रेजों ने इस अखबार को प्रतिबंधित भी किया था और 1945 में फिर से इसे शुरू किया गया था। साल 1947 में देश को आज़ादी मिलने के बाद अखबार का प्रकाशन जारी रहा, यानी कि 15 अगस्त 1947 को जब हम लोग आज़ाद हो जाते हैं उसके बाद भी ये न्यूज़पेपर निकलता रहा। और अब ये कांग्रेस की नीतियों का प्रचार प्रसार भी कर रहा था। कौन? ये नेशनल हेराल्ड। और आपको बता दूं, आप सभी जानते हैं जो आज आप लोग कांग्रेस देखते हैं, ये आप देखते हैं कि एक तरह से आज़ादी में इसका बहुत बड़ा योगदान रहा है। लेकिन कई आप देखिए उस समय की जो स्वतंत्रता सेनानी थे उनका ऐसा कहना था कि अब कांग्रेस को ख़त्म कर दिया जाए, क्योंकि आप समझिए कि किसी एक की पार्टी ना बन जाए, क्योंकि इस पार्टी को खड़ा करने और मजबूत करने में बहुत सारे लोगों का योगदान रहा था। वो सभी जाति, धर्म और आप देखिए समूह के लोग शामिल थे। साल 2008 में यूपीए की सत्ता के दौरान इसका प्रकाशन एक बार फिर से बंद कर दिया गया और बताया जाता है कि बताया गया था कि अखबार की वित्तीय स्थिति ठीक नहीं है। यूपीए की बात हो रही है। आपको बता दूं इसमें कांग्रेस मुख्य घटक रहता है, बाकी कांग्रेस के जो सहयोगी हैं इन्हें मिलाकर आप लोग यूपीए कह देते हैं। एनडीए में आप देखते हैं कि बीजेपी मुख्य घटक है और इसके जो सहायक दल है उसे मिलाकर एनडीए कह देते हैं। क्या कह देते हैं? एनडीए कह देते हैं। यंग इंडिया लिमिटेड की भूमिका क्या रही है इसमें? तो आप देखेंगे यंग इंडिया लिमिटेड कंपनी की शुरुआत साल 2010 में की गई थी। कब? 2010 में की गई थी। तब राहुल गांधी इसके निदेशक भी थे और इस कंपनी के अड़तीस फीसदी शेयर राहुल गांधी के पास और इतना ही शेयर सोनिया गांधी के पास था। यानी कि कहने का मतलब है कि 38% हिस्सेदारी राहुल गांधी के पास थी और लगभग 38% हिस्सेदारी सोनिया गांधी के पास थी, यानी कि माँ बेटे के पास। बाकी बचे 24 फीसदी शेयर ऑस्कर फर्नांडिस और मोतीलाल वोरा और दूसरे लोगों के पास थे। आरोप यह है कि 2011 में अखबार से जुड़ी कंपनी की होल्डिंग को यंग इंडिया लिमिटेड में ट्रांसफर कर दिया था। यानी कहने का मतलब है कि वो आपका जो आप कंपनी देखते थे ना, जो आपकी नेशनल हेराल्ड अखबार प्रकाशन करने वाली कंपनी थी, जिसे आप लोग एसोसिएट जर्नल्स लिमिटेड के नाम से जानते थे, इसका क्या किया कि इसका इसे आप देखेंगे यंग इंडिया लिमिटेड में ट्रांसफर कर दिया गया है। इसने उसकी हिस्सेदारी उसे ले लिया अपने अंदर, ठीक है। फिर आप देखेंगे सुब्रमण्यम स्वामी, आप सभी जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता हैं और ये हमेशा चर्चा में भी बने रहते हैं। साल 2012 में बीजेपी नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने निचली अदालत में एक शिकायत दर्ज कराई करवाई थी और यंग इंडिया लिमिटेड में एसोसिएट जर्नल्स के अधिग्रहण में धोखाधड़ी की और उनका कहना था कि यंग इंडिया लिमिटेड ने नेशनल हेराल्ड की कंपनी पर गलत तरीके से कब्जा जमाया, जिसमें कांग्रेस पार्टी के फंड का उपयोग किया गया है। और स्वामी का कहना था कि यंग इंडिया लिमिटेड ने 90 करोड़ रुपए की वसूली के अधिकार को प्राप्त करने के लिए महज 50 लाख रुपए का भुगतान किया था और इस मामले में सोनिया गांधी और राहुल गांधी के खिलाफ केस दर्ज कराया था। किसने? सुब्रमण्यम स्वामी ने, बीजेपी के जो नेता थे। यानी कि आप देखिए कि 90 करोड़ की जो कंपनी थी, एक तरह से उसकी हिस्से हिस्सा था, उसे केवल 50 लाख का भुगतान करके उसे बस अपने अंदर ले लिया उस कंपनी को। यही आप देखिए इन पर आरोप था। फिर आप देखेंगे नेशनल हेराल्ड केस में ईडी की जांच कब होती है, तो आप देखेंगे साल 2014 में प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने नेशनल हेराल्ड के हेराल्ड केस की जांच शुरू की और इस मामले में मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर 26 जून 2014 को कोर्ट ने सोनिया गांधी, राहुल गांधी को समन भी किया था और 2015 में सितंबर के महीने में ईडी ने फिर से इस मामले की जांच शुरू की थी, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 2014 में भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में सत्ता आ चुकी थी और प्रधानमंत्री के रूप में मोदी साहब शपथ ले चुके थे। और दिसंबर 2015 में सोनिया गांधी और राहुल गांधी इस मामले में पटियाला कोर्ट में पेश भी हुए थे और बाद में उन्हें जमानत मिल गई थी। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने सोनिया गांधी, राहुल गांधी के खिलाफ मामलों की सुनवाई पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था, लेकिन निजी तौर से अदालत में उपस्थित होने से छूट मिल गई थी। फिर आप देखेंगे बिल्डिंग के व्यवसायिक इस्तेमाल का आरोप। अक्टूबर 2018 में दिल्ली हाईकोर्ट ने एसोसिएट जर्नल्स लिमिटेड को बहादुर शाह जफर मार्ग पर स्थित हेराल्ड हाउस को खाली करने का आदेश दिया था, जिसमें बिल्डिंग बिल्डिंग यानी कि इमारत के व्यवसायिक इस्तेमाल का आरोप लगाया गया था। और इसमें कहा गया था कि जिस उद्देश्य के लिए उन्नीस सौ बासठ में ये जमीन आवंटित की गई थी और उससे इतर इस बिल्डिंग का इस्तेमाल किया जा रहा है। बाद में साल 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली हाईकोर्ट के इस आदेश पर भी रोक लगा दिया था। फिर 2022 आता है और एक साल एक जून को प्रवर्तन निदेशालय ने नेशनल हेराल्ड मामले में सोनिया गांधी, राहुल गांधी को समन जारी किया था और जिसके बाद 13 जून को राहुल गांधी ईडी के सामने पेश हुए, लेकिन इस मामले से जुड़े अधिकतर सवालों पर उन्होंने जवाब नहीं दिया है। ऐसा देखिए कई रिपोर्टें, कई न्यूज़पेपर दावा कर रहे हैं। उदय सोनिया गांधी की को भी पूछताछ के लिए बुलाया गया था, लेकिन वो अभी कोरोना से पीड़ित हैं और ईडी के सामने हाजिर होने के लिए अभी समय उन्होंने मांगा है। कांग्रेस का दावा है कि जब नेशनल हेराल्ड का प्रकाशन करने वाले एसोसिएटेड जर्नल्स लिमिटेड को वित्तीय संकट की स्थिति से गुजरना पड़ रहा तो कांग्रेस ने उसे बचाया था। किसने? कांग्रेस ने उसे बचाया था। तो यही कहानी है किसकी, जो आपका नेशनल हेराल्ड अखबार की। और इसमें यही कहा जा रहा है कि इसमें देखिए आप लोग कि जिसमें जिस जिस कंपनी में हिस्सेदारी राहुल गांधी और सोनिया गांधी की है, वही उसे 50 लाख में एक तरह से खरीद लेता है उस कंपनी को। और आप देखिए कि 90 करोड़ कहाँ, तो यही आरोप लग रहे हैं। अब क्या होता है क्या नहीं होता है ये तो आप देखिए जांच पड़ताल होने के बाद ही सब कुछ सामने आएगा। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा।